मीरिक मा वाग्येकार गोपाल योंजन को सालिक निर्मान गरिनुपने माग गर दै गोपाल योंजन भक्त समोह मीरिक महकुमाले गोर्खालेन छेत्रिय प्रसासन का प्रमुक कारेपाल अनि थापालाई थर्भू डुप्तिन समस्टिका सबासत मिलेस राई मार्फत ग्यापन पत्र बुजाय का छन येस क्रममा गोपाल योंजन भक्त समोह को पक्स बाठ केसांग लामा एसबी गजमेर अनि कैलास राई उपस्ति थिये भने गोपाल योंजन प्रतिस्टान दार्जलिंका अद्यक्स मित्र लामा अनि सचिव चन्दन लमजेल को पनी उपस्तिती रहे को थियो ग्यापन पत्र बुजाय पसी पत्रकार हरुसंगा कुराकानी गर्ने ख्रमम मा गोपाल योंजन भक्त समोह को पक्स बाठ केसांग लामाले गोपाल योंजन को जन्मा मिरिक को ओकाईटी चियावारी मा भाय को कारण मिरिक मा पनी उनको सालिक निर्मान गरीनु पने माग गर दे ग्यापन पत्र बुजाए को बताए और को तिरा गोपाल योंजन प्रतिस्टान दार्जलिंका अदेख्श मित्र लाम आले पनी मेरिक मार गोपाल योंजन को सालिक निर्मान गरीनू जरूरी रहाईकोर यही वर्ष सालिक निर्मान हुने विश्वास मनी व्यक्त गरेका सन। सालिक निर्मान हौना भूपाल योंजन को सालिक निर्मान गरेकार गोपाल गोते पर्त कर %. प्रदानुगर्ने कुराहरू मुला आए तरह माइले चे उईले दिहीने, मोमात्र लगाए अमी संपुरुण कपानि मुन पतिस्तान का सोदेश्या हूं। पतिसे चे मिलिंदों, मोमात्र वर अम्रुण का सोदेश्या हैं। न वर ठांचों पनी रधानिर हने से तो, जो अधने रगेता गोपालियन गोजन मतलो मिरिक भोहें करो अधना पनी त्रेणी बाइमा मिरिक रहा दो चाना थेए, तहला कथि पया है पुरा हगले करता हुरता है हमेश अधने माथी मातर कर गोन पाईयूटियों गला अजि न इ मेरिक पपनी गणानी वागे का गपालींगन प्रेक्षालाई को गुद्गाटन को टाइन माँ चाहिए मेरा तिदी हेरा अधर निया मिलिश्राय शर्षाम वेर कार भाते हो माई को माई वड़ायी वह जस्त महान भस्ते को यागोर्य पाया भूर्ण। वह ने को लिए पुरण टाइब तरह लागा नहीं नहीं आपने आगाएंगे पुर्ण तरपला भाहते हैं आज अनुदी पत्रचण नहीं काम संपन करते हैं नमस्कार, आमी विशुष्टेरा गपलेंजन बक्तर सम्हार विरिकमा कुमाहरू भूलेर। समीतिको पक्षमा, साथे या मीट्र लामजु चन्नन नुब्देंजु वहारू गपलेंजन प्रतिस्टान का यह मानेने अटविचनुँँच, महा साथी बुनुँच, अनि आमी गपलेंजन बक्तर सम्हार विटा उपईज चराई भाई शिक्वदु रद्वेजिव मा स्माहरू परीशुटू अनि आमी गपलेंजन बक्तर सम्हार विटा विटा उपईजुटू परीशुटू परीशुटू जानुच, अनि चोब जनाुच का सतामा, पक्तर वरीशुटू την επैनावी इस्ताफीटू आप नहीं आप लेगो जना भनू जव विटब्रेम तोटों, भुख बादावा व्मेश परें शालीक स्थापना घर्येनगा परच अधिशापना में लागी पडिवेड रायाति में 15 वक्षा अभिदेगीन यो बिचार रायाति ते रहार। अधि अधि शकराक्न प्रायक्षण अधिया अनुकुल समय आभी पायका चुंग रामी समुर्च एनरजेटिक उर्जावान सभासर मिलेज राजवाम्तु समस्ति को प्रतिनिद्रित्र गररा अमनु भैकुछ रानी श्रीनोई गोखलान छेत्य प्रस्वासन मापने आमीरे उर्जावान देती तो पायबाचु प्रमकारेवाल छेड़ाने थापचुछ रामीला विष्वास्ट हो वहां के पालों मा दाजदिंग माँ प्रतिस्तान्च एंप पहलमा दाजवान गर्धारन वहां को प्रांगाशमा दिकर दो रामीरे बुट प्याव सालिक इस्तापना को इसायको छा ज्योग माँ पायशक्ण भायबाचु मेरत वापन दो सकता से कौप पम्या दो के माझा अलियンヨगर का उती है मिम कहोद के कवबने लिओन का चलिएपुब से या पिरिक्चकिरा के जिए घरीस श्वाष्ट के मार्फद आनगे जापन पत्रा तरायकर हो रजन जापन पत्र मेरिक मा पनी गोफानियन को जालिट इस्थापना अना सकोष रमाल किश्कर नो क हम आपया ब्दम नगवा कि अğदु का दिस युकिल Tỉक ना, कर से कि अदध मिन एपास को नगव सहली तो एक मिला भाया चान दिस भशाए न मीरमुनी को चालर जही भाया हो एगा अब अभी भावक्षा मेरो ड्यूटी बन्जा मेले पाहिला हुआ समस्वावावाई मेरो बोली यह बाते में पिशकर सुन भाई आज पिलोंता भाई भाई जो बन भाई आज भाई आज भाई आज भाई आज नागालंड सरकार टीयर 500 मंतली लोट्री आज पाहिलो पुरसकार सारहे दुई करोड ज्यान डीर दूसरो पुरसकार एक करोड टीकट 500 रूपया ड्रों उनकतीस अप्रिल पुरसकार केवल पिक्री वह का टीकट अरुड़ बाठ डियर बोली बंपर दुई हजार देईसका सारहे दुई करोड विजयता बृच्पाल स आइलिट क्रीज क्रियेशन और डबल इलिट सर्जेरी और अपर आइलिट ब्रफरोप्रास्टी या आप बोल सकते हैं मंगोलियन आइलिट सर्जेरी या एसियन आइलिट ब्रफरोप्रास्टी यह सब जो टर्म है एक ही टर्म है आप सिंपली इसको बोल सकते हैं कि जो जो है उसमें अगर आपके क्रीज नहीं है तो हम लोग को क्रीज कर सकते हैं इसी प्रोसिएर को हम लोग डबल इलिट सर्जरी या इस यह जनरली आप देखेंगे जो हमारे जो मंगुलियन फेसेस हैं में जैसे की जो पहारों पर रहने वाले लोग अपने डाजलिंग और सिकीम औ नेपाल के लोग हैं या इस नौर्थ इस इंडिया के लोग हैं उनके जो अपर है उस पर क्रीज नहीं होते हैं तो मैं आपको आज बताना चाहता हूं एक बहुत ही सिंपल है जिसके द्वारा कि हम यह क्रीज क्रेट करते हैं आपकी जो फेस है उसका जो ब्यूटी है उसको हम लोग enhance कर सकते हैं, एलिट सर्जरी बहुत ही safe procedure है daycare procedure में हो जाता है, बहुत ही low cost में हम लोग यहाँ पर करते हैं और complication के chances minimum हैं और आप routine activity second day से join कर सकते हैं और अब एक छोटी सी सर्जरी से अपने चेहरे का जो beauty है या जो parameter orbital region जो eyes की beauty है उसको आप enhance कर सकते हैं मैं आपको अपने कुछ results के बारे में दिखाना चाहूंगा आप देख सकते हैं इसमें जो पहले का जो face है just you can see यह पहले का face है और यह बाद का face है दोनों में आप difference देखेंगे सिर्फ और सिर्फ हमने eyelid surgery जिसमें किये तो eyelid surgery करने के बाद जो face का dullness या जो heaviness दिखता है पहले वो खतम हो जाता है means आप more youthful और more young दिखना शुरू होते हैं अगर आप interested है यह surgery कराने में तो आप हमसे contact कर सकते हैं धन्यवरत